नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आचार्य Mayank Sharma. दर्शकों, शनिदेव जो है बहुत जल्द वक्री होने जा रहे हैं। 29 जून से लेके 15 नवंबर तक शनिदेव जो है कुंभ राशि में ही वक्री अवस्था में रहते हैं। ज्योतिष में कहा गया है कि जब जब कोई शुभ ग्रह अगर वक्री होता है तो उसके शुभ फलों की वृद्धि होती है। अगर कोई पापी ग्रह जैसे शनि या मंगल अगर वक्री होते हैं तो उनके अशुभ फलों में वृद्धि होती है। वक्री शनि की अवस्था में सभी राशियों को सावधानी रखने की जरूरत होती है और क्या कुछ खास करना चाहिए और किन चीज़ों से बचना चाहिए, ये आज हम आपको सभी बारह राशि वालों के बारे में बताएंगे कि उनको आने वाले समय में किन चीज़ों में सावधानी रखनी चाहिए, धन का निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि शनि देव वक्री है तो कोई गलत कार्य ना हो जाए, जल्दबाजी में कोई गलत निर्णय ना ले बैठे, इसके बारे में भी आपको बताएंगे।
135 दिनों तक शनि चलेंगे उल्टी चाल। 135 दिनों तक वक्री शनि की दृष्टि किन के लगाएगी लॉटरी। 135 दिनों तक क्या वक्री शनि लगाएंगे खुशियों पर ब्रेक। 135 दिनों तक शनि कृपा से मिलेगी कितनी दौलत। 135 दिनों तक दंडाधिकारी बनकर शनि दंड देंगे या फिर राहत। क्या कहती है शनि की वक्री चाल, देखिए सिर्फ और सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ KAVITA RANA. मेरे साथ मौजूद हैं आचार्य Mayank Sharma जी। मयंक जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद kavita जी। Dharm Gyan के सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
ग्रह गोचर की दुनिया में देखिए अब की बार हम आप लोगों के लिए लेकर आए कि क्या कहता है कर्म फलदाता दंडाधिकारी न्यायाधीश शनि की वक्री चाल। इस वक्त देखिए शनि एक लंबे समय से मार्गी होकर अपने घर में यानी कि कुंभ में बैठे हुए हैं, लेकिन 29 जून को अपने घर में वक्री हो जाएंगे। और वक्री कब तक रहेंगे? आपके 15 नवंबर तक, यानी कि साढ़े चार महीने तक जो शनि है वो अपनी वक्री अवस्था में रहेंगे। और कहते हैं जब शनि अपनी वक्री अवस्था में आ जाते हैं तो उनकी पावर एकदम डबल हो जाती है। तो जहां लाभ पहुंचा रहे हैं लाभ पहुंचाने लग जाते हैं डबल, जहां नुकसान हो रहा है तो अत्यधिक नुकसान होने लगता है। और ऐसे में शनि की जो दृष्टियां हैं अब की बार आपको वृषभ राशि वृषभ लगन वाले लोगों को क्या कुछ देकर जाएगी और साढ़े चार महीनों तक जब तक शनि वक्री रहेंगे आप लोगों को कितना लाभ और कहाँ हानि भी पहुंचा सकते हैं, आइए मयंक जी से जानते हैं। बताएं मयंक जी।
जी देखिए, बात करते हैं वृषभ लगन की या वृषभ राशि वालों की।
हम्म
अब शनिदेव जो है इनके दशम भाव में स्वराशि के बैठे हैं और यहाँ पर शनिदेव जो है kavita जी योग कारक माने गए हैं।
जी, हम्म
अब दर्शकों को समझा देते हैं योग कारक का मतलब क्या होता है। देखिए, वृषभ लगन और तुला लगन में शनिदेव जो है परम राजयोग कारक माने गए हैं, क्योंकि यहाँ एक केंद्र के स्वामी है और एक त्रिकोण के स्वामी है।
जी।
इसको इस तरीके से समझिए, कि लग्नेश शुक्र है, शनि उनके परम मित्र हैं और यहाँ पर शनि जो है भाग्येश है और कर्मेश है, यानी शनि के पास डिपार्टमेंट क्या है, भाग्य को बढ़ाएंगे, Dharam Karam को बढ़ाएंगे, विदेश यात्रा को बढ़ाएंगे और आपके काम कारोबार को बढ़ाएंगे।
जी।
अब शनिदेव जब इन दो भावों में आकर इन दो भावों में बैठ जाएं तो परम राजयोग कारक हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
अब क्या है कि शनिदेव देखिए दशम भाव में वक्री होंगे। यहाँ पर शनिदेव का वक्री होना, कुंभ राशि में वक्री होना, वृषभ राशि वालों के लिए या वृषभ लगन वालों के लिए हम कह सकते हैं कि ये अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पर शनिदेव पहले से शुभ फल दे रहे हैं और नक्षत्र परिवर्तन जरूर करेंगे कुछ समय के बाद, लेकिन दशम भाव में रहकर ये आपके वक्री होकर भी शुभ फलों की आपकी वृद्धि करेंगे।
जी।
तो वृषभ वालों को कोई बहुत ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है।
जी।
हालांकि कुछ चीज़ें हैं जो बढ़ेंगी, वो मैं आपको बताऊंगा कि ये ये चीज़ बढ़ सकती है तो इसको कैसे आप कंट्रोल कर सकते हैं और अंत में उपाय भी बताएंगे।
जी।
तो आमतौर पर वृषभ वालों के लिए ये गोचर जो है तकरीबन जैसे आपने बताया 29 जून से लेकर और 15 नवंबर तक जो साढ़े चार महीने का समय रहेगा, ये इनके लिए आमतौर पर अच्छा ही कहा जा सकता है।
बिल्कुल, तो आइए साढ़े चार महीनों तक का जो ये समय आप लोगों के लिए और कितना अच्छा जाएगा विस्तार से जानते हैं। शनि की दृष्टियां अब आपको क्या कुछ देर की दे रही हैं। सबसे पहले बात करेंगे जो कि शनि की दृष्टि आपके तीसरे भाव पर पड़ रही है, तो यहाँ से शनि आपको कितना फायदा कितना नुकसान दे रहे हैं।
देखिए, शनिदेव जब एकादश भाव में रहते हैं तो तीसरी दृष्टि लगन पर पड़ती है, लेकिन जब दशम भाव में रहते हैं तो तीसरी दृष्टि कहाँ पड़ रही है? नीच दृष्टि है, वो भी kavita जी, और ये खर्च के भाव।
हम्म। जी।
तो शनिदेव देखिए बढ़ाएंगे उस चीज को।
हम्म।
अब यहाँ पर वक्री शनि हो चुके हैं, तो अभी तक क्या था, खर्चा जैसे तो आपका थोड़ा चल रहा था और अभी तक वृषभ वालों के बारहवें भाव में गुरु भी थे।
हम्म।
अब इस समय गुरु तो लगन में आ गए हैं। दूसरी बात यह है कि शनि खर्च भाव को देखेंगे तो खर्च थोड़ा सा बढ़ जाएगा। अब ये खर्च क्योंकि मेष राशि है तो खर्च किन चीज़ों में बढ़ेगा आपके, हाँ, वृषभ वालों के लिए यहाँ पर खर्च बढ़ेगा आपके पारिवारिक सदस्यों के ऊपर, आपके घर के बड़े बुजुर्गों की आ, हो सकता है कि आप उनकी सेहत को लेकर या उनका कोई ट्रीटमेंट कराना हो या उनकी दवाइयाँ चल सकती हैं, वहाँ पे खर्च बढ़ सकता है।
वृषभ राशि। हम्म।
दूसरा एक खर्च जो है आप अपने सुख साधनों पर भी बढ़ा सकते हैं, क्योंकि मंगल की राशि पड़ रही है तो वहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स, घर की कोई बड़ी खरीदारी, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम, वो सब चीज़ें आप ले सकते हैं, लग्जरी के लिए आप खर्च कर सकते हैं।
जी। जी।
तो इन चीज़ों पर शनिदेव जो है खर्च बढ़ाएंगे। बारहवां भाव विदेशों का भी है, बारहवां भाव हमारे हानि का भी है। तो यहाँ पर मैं ये आपको सलाह दूंगा, धन का कहीं निवेश ना करें।
जी।
लॉटरी, जुआ, सट्टा, इस तरह की चीज़ों से हानि हो सकती है, फिजूल खर्ची हो सकती है, बेवजह किसी को पैसा उधार दे दिया जाएगा और वो लौट के नहीं आ पाएगा या देर से आएगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखें।
हम्म।
हालांकि जो लोग विदेश में रह रहे हैं, विदेशों से लाभ मिलता हुआ यहाँ नजर आ रहा है, विदेश जाने का पूर्ण योग बनता हुआ नजर आ रहा है।
हम्म। जी।
विदेश में नौकरी करते हुए लोगों के लिए ये गोचर बहुत अच्छा रहेगा।
चलिए, ये तो आपने बता दिया कि तीसरे भाव पर शनि की दृष्टि इन्हें क्या कुछ दे रही है। अब जो कि आपके सातवें भाव पर भी शनि नजर डालेंगे तो यहाँ से शनि इनको कितना लाभ और कितनी हानि पहुंचाएंगे?
देखिए, शनिदेव की अब तीसरी दृष्टि है, अब उसके बाद शनिदेव की जो सातवीं दृष्टि पड़ रही है वो सीधी दृष्टि है, वो बिल्कुल आपके चतुर्थ भाव पर पड़ रही है और वो भी शत्रु राशि में है।
हम्म। हम्म।
तो देखिए, यहाँ पर शनिदेव क्या करेंगे, आपको अपनी माता जी की सेहत का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि चतुर्थ भाव माता का भी है। दूसरी बात क्या है कि ये सुख साधनों पे आपके खर्च करवाएंगे। इस समय आप अचानक से प्रॉपर्टी लेने का विचार मन में आएगा तो अचानक से कार ले सकते हैं, बड़ी लग्जरी कार ले सकते हैं।
हम्म।
तो मेरा मानना यह है कि आप सब खरीदारी कीजिए, लेकिन जल्दबाजी में निर्णय मत लीजिए, सोच समझ के लीजिए, कोई कार लेनी है, कोई प्रॉपर्टी लेनी है, अन्यथा तो वो आपको लगेगा कि शायद इससे बेहतर ली जा सकती थी।
जी। बिल्कुल।
इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। थोड़ा सा मानसिक तनाव बढ़ सकता है यहाँ पर, तो आपका कार्य में व्यस्तता बहुत रहेगी जिसके चलते आराम नहीं मिल पाएगा।
हम्म।
तो मानसिक तनाव से बचें इस समय, योग का सहारा लें तो आपके लिए अच्छा है। जो लोग राजनेता हैं उनको अपनी वाणी पर संयम रखना चाहिए, अन्यथा तो परेशानी में पड़ सकते हैं।
बिल्कुल।
इस चीज़ का ध्यान रखें क्योंकि वक्री शनि दशम भाव में है।
हम्म।
राजनेता भी सावधान रहें, व्यर्थ के बयानबाजी से बचें वृषभ वाले।
जी।
और जो कार्यस्थल पर जो लोग नौकरी पेशा लोग हैं वो अपने कलीग्स के साथ या बॉस के साथ भी विवादों से दूर रहें। और अगर आप कंपनी चलाते हैं तो एम्प्लॉय के साथ रिलेशन अच्छे मेंटेन करके रखें, क्योंकि इस समय विरोधाभास शनिदेव कर सकते हैं।
हम्म, बिल्कुल। जी।
इस चीज़ का ध्यान रखना है।
मयंक जी, इसी के साथ शनि की सातवीं दृष्टि इनके किस भाव पे पड़ रही है?
देखिए, सातवीं दृष्टि के बारे में भी हम चर्चा कर रहे हैं, ये चतुर्थ भाव पर पड़ रही है और इसके बारे में हमने डिटेल में बताया।
हम्म। अच्छा।
अब दशम दृष्टि वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपके पड़ रही है वैवाहिक जीवन पर, मंगल की शत्रु राशि पर।
अब दशम दशम दृष्टि माफ कीजिए। हम्म। हम्म।
अब देखिए, शनि के बारे में कहा गया कि कुछ अच्छा देंगे तो कुछ परेशानी भी करते हैं।
जी।
शत्रु भाव की दृष्टि जो है थोड़ी सी परेशानी पैदा करती है।
हम्म।
गृहस्थ जीवन के साथ, जीवन साथी के साथ छोटे मोटे मनमुटाव पैदा हो सकते हैं। हालांकि लग्नस्थ गुरु जो है उस प्रभाव को कम भी करेंगे। ये आपके लिए शुभ संकेत है कि लगन में आपके गुरु आ चुके हैं तो वैवाहिक जीवन को, वैवाहिक सुख को तो बढ़ाएंगे, लेकिन शनि कभी-कभी मनमुटाव की स्थिति पैदा करते हैं क्योंकि दृष्टि तो पड़ी रही है और चाहे लाइफ पार्टनर हो चाहे बिजनेस पार्टनर हो, उनके साथ किसी भी तरह के डिस्प्यूट से बचें तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा।
जी। हम्म।
और अगर आप मेडिकल फील्ड में हैं, यानी कि अगर आप मेडिकल की दुकान चलाते हैं, आप डॉक्टर हैं या किसी भी तरह करके औषधि का कार्य कर रहे हैं, तो ये शनि आपको बहुत अच्छा लाभ भी दिलवाएगा और इस व्यापार से आपको अच्छा खासा लाभ भी मिलता हुआ नजर आ रहा है।
हम्म। चलिए, और इसी के साथ जाते जाते शनि से जुड़े चमत्कारी उपाय।
देखिए, आपको उपाय क्या करने चाहिए, शनिदेव की आराधना करनी चाहिए। वृषभ वालों को शनिवार के दिन शनिदेव को सवा लीटर सरसों का तेल और ग्यारह बादाम शनिदेव को चढ़ा के आ जाएं।
हम्म। जी।
और कब करना है? शाम को सात बजे के बाद। ये समय ध्यान रखिए। अगर लोग सुबह करना चाहते हैं तो सुबह भी आप कर सकते हैं, लेकिन ये सुबह आपको करना होगा सूर्य उदय से पहले, यानी कि आपको जब सूर्य उदय होते हैं तो पाँच छः बजे तक ये कर दीजिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा।
जी।
अदरवाइज संध्याकालीन में करना थोड़ा ज़्यादा बेहतर रहेगा। हनुमान चालीसा वृषभ वालों को हमेशा निरंतर पढ़नी चाहिए, तो शनिदेव का पूर्ण आशीर्वाद मिलता है।
जी।
इसके साथ ही साथ आपको क्या करना चाहिए, अपने घर पे सुंदरकांड का पाठ करा सकते हैं। शनि स्त्रोत, शनि चालीसा ये पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से शुभ फलों की वृद्धि हो जाएगी।
चलिए, तो इसी के साथ मुझे Mayank Sharma जी को दीजिए इजाजत, लेकिन याद जरूर रखिएगा कि अगर आपको कुछ भी पूछना है, जानना है और शनि की यही वक्री चाल आपकी व्यक्तिगत कुंडली के अनुसार आपको कितना प्रभावित कर रही है, इस बार अपना घर का वास्तु भी दिखाना है, तो बेझिझक स्क्रीन पे दिख रहे इस नंबर के जरिए आप मयंक श-, Mayank Sharma जी से सीधा संपर्क कर सकते हैं। और इसी के साथ हम दोनों को दीजिए इजाजत। नमस्कार।